वेलकम तो माई चैनल स्विल कॉंसेट एंड प्लांस फ्रेंट इस वीडियो देखने वाले नहीं कि आपका जो विंडो होता तो विंडो के बिशिक लिए क्या है ताम लोग पर पर वाइड करते हैं और जो वेदर से जिसको आप बो सकते हैं जो हम विंडो के उपर जो यूज करते हैं उसको भी उसका जो भी आप में रियूज कर रहे हैं उसके भी आज हमनों क्वांटिटी करने वाले हैं तो फर्दे वीडियो करने के पहले अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिए के साथ सब्सक्राइब कर लेजिए के साथ सब्सक्राइ दिया हुआ है यहां पर है कि calculate quantity for reinforcement in slab of छाज्या ओलिंटन ओके यह हमारे क्या है चाज्या दिया गया है इसके अगर quantity की बात करें यहां पर दूसरा बात करें यहां पर क्याक्यट करने पर वो हमारे किया वंबन फूमेट कि गए ठीक और यहां पर यह कोंगेट हुमारे मद्द करते हैं यह क्या है थीक चैedere यह हमारे मीडिव कुए पर वींडों की अग। लिंटन प्रभाइड करते हैं यह हमारे क्या है लिंटन होए ओके यह हमारी लिंटन तो यहां पर जो बोल रहा है कि देख साते हैं यहां पर क्या बोल रहा है कि 1.2 मिटर वाइड विंडो ठीक है तो मतलब कि बोल रहा है कि हमारे जो 1.2 मिटर क्या है विंडो जो उस जो छोड़ी आती हैं यहां पर क्या होती 15 cm होता है ठीक है तो हमने यहां पर दोनों तरफ से 15-15 cm कंस्टीर कर लें ओके तो टोटल जो हमारी लेंथ हो गई लिंटन की ओके यह तो टोटल लेंथ हमारे कितनी होगी यह हमारी 15 cm में 30 cm हो गई 30 cm हो गई 30 cm मतलब की 0.3 meter ओके तो यहां और यहां हमारी हो जाएगी 1.2 मीटर और किसकी विंडो की विड़् हो गई तो टोटल लेंटन की हमारी लेंथ कितनी निकल लगई 1.2 पलस 0.3 तो टोटल हो गई 1.5 वज्ड मोर्ट करने वाले कौंट्री और इसका इसका सब्सक्राइब यहां पर चेंप साथ यहां पर रातीकिंट्र बारका एसाज्य व में खुक्छ हाइक है यह मैं यह इमें कुछ देखने में मिलता यह वहार की निकाला ड्ला ठार फिसक्त के ओपर क्या होती इसके लिए लिंटन्ट होगिंए हमारे ही वानर हो जाएगी ठीक होन रचकrant यह हमारी हो जाएगी फॉक्त करिये गांति झाय यह हमारा और ची के वह हमारा जाहेँ ऐसे ही जो जो आपनगे टर्ट हो जाएगा तो यह हमारे हो जाएं लिईंट्र रच्छल्ण जिसकी है कि अगर बात पर आइस इसा सिंटे ठीट सेंट डिस्टन की बात करें तो इस की आ goofy जो टॉप बार जिए टॉप पर देखने पर वह में चाज्जा थे लेंद देखने पर उसकी डाया दिखती यहां मर सारा क्या है सारी क्या है दिश्ट्यूबूशन बार है टिक है तो इसकी बाद करें पर प्लेसिंग की जाएगी वह हमारी होगी 100 अम्स सेंटर अगा कि और यहां पर आपकी जो श्याड बारत देख रही है ना इसमें में में बार हो रहा है वह तो ना सबसे पहला यहां पर क्या था फ्रेंब कर निकाने बड़ा था quantity for reinforcement in slave of छज्जा और छज्जा में जो भी हमारी इस्टील की जो इसो क्या पर गूला जा रहा है तो नहीं बात करता है कि इस्टील रेंफोर्समेंट करते हैं तो सबसे पहले बात करते हैं में बार के लिए तो फ्रेंट जो में बार की टोटल लेंद्ध करने बाद यह जो हमारी जो डाया है वह हमार क्या तो यहां से तोटल क्या जाने वाली उपर से ठीक है यह हमारी में बार हो गए और उपर से हमारे क्या जाएगा जो टॉप एंगर बार था ठीक है तो इसकी जो लेंद्ध कितनी निकलेगी फ्रेंट यह हमारी विंडो की लेंद्ध होगी 1.2 मिटर और दुना तरफ से हमें बेरिंग को एड़ करना पड़ेगा ठीक है जो हमारे बेरिंग थी लिंटन की तो वह हो जाएगी फॉंट ठीक है दोनों तो एड़ करने पड़ और और हो जाएगी 1.2 तो हमारी हो जाएगी 1.5 मेटर ओके तो 1.2 प्लस 0.3 अब माइनस करना पड़ेगा फ्रेंट दोनों तरफ से किलियर कबर माइनस करना पड़ेगा ओके किलिय तो कितनी है किलियर का दोनों तरफ से तो और 40 को फ्रेंट यहां पर हमने मेटर में कैलकूलर कर लिए ठीक है तो फोटी डिवाइड़ वाजाएगी 1.002 तो जो जाएगी 0.504 आ जाएगी ठीक है और दोनों तरफ से फ्रेंट करना पड़ेगा हुक को एड करना पड़ेगा तो फोस से नाइंड प्रेंड करते हैं तो तुटल हमारे ठीक होजाएगी 90 तो ट्रटल हमारे करते हैं । यहां पर क्या हो जाएगा जाएगा टोटल हमारे के फिए ठीक हो गई में तो टॉटल जो हमारी निकल जा रहे है तो देश सकते हैं अगर नंबर की बाद करें हमारी कितनी नंबर के लिए इक लैंगा बार बाद कि रहे तो क्वांटेटीक क्निन निकल जाएगी एक की निकलि इतनी तुचार कि इससे मंटिपलाइ कर दियगा तो हमारी पास आजाएगा 6.54 मीटर निकलता है तो टोटल कॉंटिटी कितनी निकले कितना केजी ठीक है तो यह इसके लिए फॉर्मुला की पर मीटर कितना केजी हुआ तो होता हमारा डी उसकार अपर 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 डेरिवेशन केल्कुलेंटेल होगे और जो कि हमारे चैनल उ करके देख सकते हैं तो ना बात करते हैं कि 162 तो हमारी कितनी यह यहां पर यह हो हरी हो हमारी अधिक होगे तो टूएल इसको डिवाड़न स्कुट इसकी जिए जैलो आया थी 0.889 केजी पर मीटर मेलब पर मीटर इसकी जो बेट होने वाले 0.89 केजी होती है तो पर मीटर औ और अगर 6.54 मीटर की बात करें तो इसे मुंटिप्लाइब कर देंगे 6.544 इंटु 0.89 वह हमारी भेलु आजाएगी 5.817 केजी आजाएगी यहां पर निकल लगी में बार के सिमागर चार नमरों बार है तो टोटल उसकी वेट की बात करें कितनी लाने पड़ेगी क्वांटिटी वह हमारी होगी 4.817 के जाएगी ठीक है जो कि हमारी क्या थी और करना पड़ेगा माइनस करना पड़ेगा तो टॉन तरब से किले कबर मा खुक की लेंद एड़ करने पड़ेगी तो उसके समें क्या हो जाएगी फ्रेंट देख सकते हैं यहां पर क्या आगा 1.5 हो जाएगा ठीक है माइनस 2.04 प्लस 2 इंटू 9 इंटू और जो हमारी डाय आपर क्या पर देख सकते हैं 10 mm ठीक हमारी 10 mm ठीक है तो इसकी आ जागी य 2 और लेंथ हमारे कितनी निकली 1.6 निकली ठीक है तो 1.6 तो क्वांटिटी कितनी हो गए एक की निकली 1.6 तो 2 की कितनी निकल जाएगी 3.2 ओके तो सिम्राली हमने अगर नहीं यहां पर करते हैं कि दी स्कार अपन 162 से यहां पर क्या होता है पर मीटर उसका केजी फाइंड कर लेते हैं ठीक है तो वह हता हमारे 0.616 ठीक है तो पर मीटर निकला हमारे 0.616 और जो टोटल जो लेंथ निकल रहे हो निकली 3.2 तो उसके जब मंटिप्लाइब करीगे तो आपका आ जाएगा 1.97 kg निकल जाएगा ठीक है एंकर जो आपकी जो एंकर बार है उसकी लेंथ प्रवाट कर रहे हैं डीक है इसकी से जो अगर मिलका जाएगा क्या आपड़ेगे इसका परिमीटर प्लस दोनों तरब से हुक को एड़ करना पड़ेगा ओके तो यहां पर सबसे पहले इसकी अगरे बात कर ले आगे नेक्स्ट की तो फ्रेंट यहां पर नंबर और इसके निकले फ्रेंड आगा सिर्फ इसी पर देख लें यह मारतली यहां होने वाला यह हमारे सिर्फ होने वाला सिम्रली ओके तो इसकी लेंथ कैसे निकले तो टोटल हमारा कितना है 1.5 मीटर देख सकते 1.5 माइनस करना पड़ेगा दोन तरब से किलियर कबर और दिभाइड करना पड़ेगा जो भी आपकी स्पेसिंग है इस ट्रफ की जो कि हमारी इसी बागर रेक्टिंगलर जो हमारे सिर्फ होता है उसी कैसे कटिंगलर निकाल सकते हैं इस पर वीडियो अपलोड़ेड होगी अगर आप देखना चाहिए तो आप हमारे चैनल पर विजिट कर सकते ठीक है यह सबसे पहले हैं यहां पर क्या निकले का फ्रेंट यह इसकी हमाल लेते यह हमारे क्या तो टोट लिस्की अहरे कर चलिक देख सकते हैं कि यहां बेसेργें साथ सब्यूंब पर यह जाएगी यहां किनी हो जाएगा कि तो ना हम लोग बात करते हैं यहे कितनी हो जाएगी तो 2x यहां पर कितनी है है 2 242 तो निंट्स निकल यह निकल गई 944mm यह फिर 0.944mm तो बात करते हैं तो टोटल हमें कितना मीटर है वह पता चल दाएगा तो इसका वेलू पूट अप कर लेते हैं कि पर मीटर कितनी है तो अगर आपके पास 10.604 मीटर है तो उसके में कितनी होगी तो इसको जब मैंटिप्लाइ कर दीजेगा तो आजागा हमारा 4.18 kg यह हमारे जो वहलू था किसके लिए तरुक लिए टियुक्तिक लिए बात करते हैं यहां पर इसका यहां पर यहां पर यहां तो मैंटिंट इसकी लिए सyuड़ने है यहां प्रिए प्लस हमारी हो जाएगी तो दोनों किया करना पड़ेगा और इसके साथ माइनस करने पड़ेगा हूख इसके साथ मारे होता हुट तो नाट निकल सके मानेस करने पड़ेगे दोनों बॉस साथ किलियर कबर प्लस करना पड़ेगा हूगलें तो यहां पर एड करना पड़ेगा हमारा हूग लेकिन 90 होगा टिका टिकी तो मेरे यहां पड़ता है तो में पर सुझाने वाला वह वह लेकिन कितना नियूज होने वाला वह उसली कैसे करें तो तो यह हमारे का हो तो फ्रेंट एसे सिम्लेल हो कि हमारे का है घुल कीनた किнуться होगा ऐसे हो जो तो डिल्र हमेंकर जो टोटल हमें क्यार लेंथ चलुठ करेंगा इसलि Queens भूतके से कलिकले होगा इसलिए के से आख अखिएव करेंगा कि बिख़र को इस अमनल क्यलेद elder इसके यहां पर नंबर और निकल गी और इसकी जो लेंद की बात करें कि अगर 11 बार है और यह जो अगर एक लेंद जो बार है उसकी जो लेंद है निकली 0.894 निकली तो टोटल के कितनी निकल जाएगी वह हमारी हो जाएगी 9.834 मीटर ओके तो इसका मतलब कि जब निकालीगा कितना हो जाएगा एट इसकार ठीक है तो यहाँ पर दे सकते हैं एट इसकार अपट बास चीटू का निकल टा 0.395 केजी पर मीटर ठीक तो पर मीटर का निकल टा 0.395 जब इसको जाएगी इस फेक्टर को 9.834 से तो टोटल केजी निकल जाएगी 3.88 केजी लगने वाली है ओके तो फिर हम लोग बात करते हैं distribution बार के बात कर जो की similarly यहां पर क्या है उसकी अगर size of die की बात कर वह 8 mm है और 100 mm center to center distribution बार है अब distribution बार कैसे निकलेगी तो उसके लिए अपर दे सकते हैं distribution बार कैसे निकलेगी तो वह हमारा क्या रहाएगा कुछ ऐसा जाए प्लेस हो जाए को इसकी जो प्लेसिंग होगी कुछ ऐसे देखने को मिलेगी ठीक है चाज्जा में ठीक है वह हमारे क्या होगा क्या होगा इसकी अगर नंबर बार कैसे कैलकुलेट होगी वह हम देखना चाहते देख सकते हैं यह हमारे क्या इसका ही हमें क्या निकालना पड़ेगा तो जो लेंथ है वह निकालना पड़ेगी तो 600 प्लस 230 तो यहां पर क्या क्लियर कपर माइनस करना पड़ेगा तो 600 प्लस 190 यहां पर क्लियर कपर माइनस करेंगे तो यहां पर क्या हो जाएगी तो यहां पर क्या हो जाएगी तो महारी क्या निकल लगे एड नंबर और किती ही एड निकल लेंद किती ही निकल लगी वन पॉनट फीब फॉर निकल निकल जाएगी तो तो यह डोटाल केजी निकल जाएगे वो निकल जाएकि 4494 केजी ओके फटनाइन फोर केज निकल जाएगी तो ऊवर जो टोटल कॉंटिटी निकले कि गश्टिल एंफोर्समेंट की तोट ली तो जैँ ऐंकर गोङः तो दूसरों के बते हैं में इस गएिके से सब्सक्राव हो कि यह ने थी तो ड्सासे गा किदें करने में रहा हुआ है हमारी हो गए पॉइंट तो कॉंटिटीट कितनी निकल गई तो 1.5 इंटू 0.23 इंटू 3 तो यह निकल गए 0.0 कि बात करें ठीक है यह हमारे क्या है 75 इंट हो जाती है जाकी 0.075 में कल्कुलेट होगा तो तो इसकी जो बात करें इसको जो मंटिप्लाइ करें तो इसकी जो वैलू आएकि 0.054 और जो इसको एड़ करने पर आजागा 0.17 0.1575 मीटर क्यों क्या निकल गए हमारी टोटल क्वांटिटी निकल गए कॉंक्रीट की टोटल क्वांटिटी लगने वाली वह हमारी हो जाएगी इस लिंटन और चज्जा में तो ऑवरल जो कल्कुलेशन जो निकल गए 0.1575 मीटर क्यों निकल गया ठीक है और यहां पर बेसिकले फ्रेंट द क्या होता है इसका अगर आप इससे नहीं देखा तो प्रिजा के हमारी चैनल पर जाके देख सकते हों के नहीं यहां पर बात करते हैं कि जो कॉंक्रीटी कि निकल रहे ठीक है तो वह निकल रहे जीरो पांट 1575 यह हमारा रगा वेट है वेट कंडिशन में है लेकिन हमें तो अगलता थे दो उसके से में फिर फॉर या पिलिक चलते हैं कि रहे रहे बंड फॉर फोर या फाइफ हैश क्वाए लेकिशन पर चेलते हैं तो इसको निकला तो वह उन पॉंट फाइटल पर एंट वह हमारा वान्वान फाइफ सेवन तो मेंटिप्लाय करने पर हमारा का होगा तो बहुंक है यहां तो इसको इसको मंटिप्ला कर देते हैं और हम यहां तो आ Cambridge सबस्क्राइब कल्लेटी दिए शुक्डर सबस्काहसएब और इसमें अगर बात करें एक सिमेंट जो हमारी आती उसकी इतनी होती है फिप्टी के जी कि तो नंबर वेक में हमें केल्कुलेट हो जाता है वह आता है तो अवरल वन बेक लगने वाला है यहां पर जो सेंट करेश हुए टू है तू बाई सेवन हो जागा इंटू जो भी हम सब्सक्राइब यहां तो यह हमारे आजाए टू पंट फो टू सीफ्ट वोली एक क्यूबिक फिट को लिए ओके ना इसे में फ्रेंट यह हमारा क्या जागा रिश्यों जागा फॉर डिवाड़े बस सेवन इंटू हो जागी वो हमारी कितनी यह जी रूपन टू फॉर टू इंटू हो जाएगी 35.35 हो जागी तो यह जो कि क्योंकि क्यूबिक फिट में लाना होता ठीक है ना इस एक्रिगेट की अगर बात करें तो वह हमारा तब 4.88 क्यूबिक फिट बोल सकता है या फिर फिट क्यूब ठीक है यह तर फ्रेंट बेसिकलिक आप अगर आप छाज़ किसमा अगर आप सब्सक्राइब नहीं यहां सब्सक्राइब करो एक और अब इस वीडियो को डाफ्ना आप कमेंट कर सकते हैं तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में थैंक यू